तो वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी के अपने चैनल SKM study फिर से स्वागत है। बहुत ही अच्छी तरीके से वीडियो आपके लिए होने वाली है। जैसा कि आपको पता है कि आपकी एग्ज़ाम अब नज़दीक है, अब बहुत ही कम समय बचा है आपके लिए, तो आपको एक्यूरेट चीज़ पढ़नी है। जैसे आलोक वृत्तखंड काव्य है, तो यहाँ से आपको पाँच नंबर फिक्स, कितना? पाँच नंबर फिक्स। जो भी चीज़ बताएंगे दस मिनट की वीडियो रहेगी, पाँच नंबर फिक्स। बीस मिनट की वीडियो रहेगी आपकी, दस नंबर फिक्स। तो ये फिक्स होने वाले नंबर हम आपको बता रहे हैं। गारंटी है कि अगर ये प्रश्न नहीं आते हैं तो आप बताइए कमेंट करके, ठीक है। अब देखिए जो चीज़ हम बताने जा रहे हैं ये चीज़ आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पर आलोक वृत्त खंड काव्य है, तो इसमें देखिए कौन से प्रश्न कि, किस टाइप के पूछे जाते हैं हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और आपको जो चीज़ हम बता रहे हैं ना, ये चीज़ आपको लिख लेना है कहीं से, विद्या से, बुक से, और या तो कहीं चीज़ से आपको वहाँ पे अगर कहीं आपको मिलती है तो आपको कॉपी से या सर ने आपको लिखवाया है तो सारी चीज़ों को आपको वहाँ पे लिख देता है, ठीक है। आपको सारी चीज़ें भी बताएंगे। तो आलोक वृत्त खंडकाव्य बहुत सारे इसमें पूछे, जैसे पंचलाइट हो गया, आलोक वृत्त खंडकाव्य हो गया, श्रवण कुमार की कहानी हो गई, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिया जाएगा ऑप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि जो आलोक वृत्त खंडकाव्य है ये प्रयागराज के बच्चों के लिए, प्रयागराज, अलीगढ़, सहारनपुर, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, मिर्जापुर, सीतापुर के क्षेत्रों के लिए। देखिए जो आलोक वृत्त खंडकाव्य है आप लोग अपने से वहाँ पर देख लीजिएगा, विद्या में आपके लिखा होगा कि आलोक वृत्त खंडकाव्य किस जिलों के लिए, आ, आ, जैसे आलोक वृत्त खंडकाव्य है तो आप लोग जान लीजिए, जो भी बच्चे हमारे प्रयागराज के हैं, प्रयागराज, ठीक, अलीगढ़, अलीगढ़, सहारनपुर, ठीक, सहारनपुर, सहारनपुर, फर्रुखाबाद, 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 मैनपुरी, मैनपुरी, मिर्जापुर, मिर्जापुर क्षेत्रों के लिए, ठीक है। यानी जो भी स्टूडेंट्स हमारे इन क्षेत्रों से आते होंगे, जैसे प्रयागराज हो गया, अलीगढ़ हो गया, सहारनपुर, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, मिर्जापुर, तो इन क्षेत्रों के लिए क्या आता है, आलोक वृत्त खंड काव्य पूछा जाता है, ठीक, कंपलसरी होता है। अब देखिए आलोक वृत्त खंड काव्य में किस टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं आपके लिए। पहला प्रश्न क्या होगा, आप जुड़े रहेंगे, दस मिनट वीडियो रहेगी, पाँच नंबर आपको फिक्स कर दिए जाएंगे, ठीक है। पहला प्रश्न किस टाइप का था, आलोक, देखिए आलोक वृत्त खंड काव्य, क्या खंड काव्य की कथा वस्तु, की कथा वस्तु का वर्णन कीजिए, का वर्णन कीजिए, ठीक, ये आपका हो जाएगा। पहला नंबर ये हो गया। अब इसी में अथवा नंबर में क्या पूछता है, अथवा में देखिए, अथवा में इसी नंबर में क्या पूछता है, तो ये आपके हर साल जो आप बता रहे हैं आलोक वृत्त, आलोक वृत्त, अब सभी लोग लास्ट तक जुड़े रहेंगे, very very most important video आपके लिए होने वाली है, ठीक है। आलोक वृत्त खंड काव्य, ठीक है, खंड काव्य, ठीक है, खंड काव्य के कथानक, क्या कथानक, कथा वस्तु, किस पर, कथा वस्तु पर प्रकाश डालिए, पर प्रकाश डालिए, ठीक है। अब देखिए इसी में अथवा में क्या आता है, देखिए ये प्रश्न हर साल आपको, देखिए बस टाइप बदलेगा लेकिन प्रश्न आपका वही रहेगा। वेरी वेरी सिंपल तरीका आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे अथवा नंबर में देखिए क्या होगा, अथवा नंबर में भी देख लीजिए आप लोग। आलोक वृत्त खंड काव्य, आलोक, आलोक वृत्त खंड काव्य, क्या खंड काव्य का सारांश, सारांश लिखना है। अभी आपको कहानी पूरा बता देंगे, सारांश अपने शब्दों में, अपने शब्दों में, शब्दों में लिखिए। अभी आपको कहानी जब बताएंगे ना तो आप लोग ध्यान सुनिएगा और उस कहानी को बस जैसे हम बता रहे हैं ऐसे आपको झाँक जाकर छाप देना है, ठीक है। देखिए अब इसी में अथवा में क्या आता है, अथवा में भी देख लीजिए। अथवा में क्या पूछा जाएगा कि आलोक वृत्त खंडकाव्य के कथानक में वर्णित देश प्रेम का अंकन कीजिए। आलोक वृत्त खंड काव्य में, काव्य में वर्णित, वर्णित देश प्रेम, किसका, देश प्रेम का अंकन, का अंकन अपने शब्दों में लिखिए, अपने शब्दों में लिखिए या अंकन कीजिए, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न हो जाएगा। अब देखिए इसी तरीके से आओगा क्या होता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है हमारा अथवा में और क्या आता है यहाँ पर आपको देखना होगा, ठीक है। अथवा में क्या आता है कि आलोक वृत्त, ठीक है, आलोक वृत्त काव्य पर काव्य वर्ष, क्या काव्य वर्ष 1942 के भारतीय, भारतीय स्वतंत्रता, ठीक है, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता की लड़ाई, की लड़ाई विश्व इतिहास, ठीक है, विश्व इतिहास, विश्व इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है, की एक महत्वपूर्ण घटना है, क्या है, महत्वपूर्ण घटना है, ठीक। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो अब देखिए जो संग्राम है, यानी जो उन्नीस सौ बयालीस भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का संक्षिप्त जो इतिहास है उसको आपको लिखना होगा। तो इतने प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। अब ये जो चीज़ें हैं आपको कितने सर्ग में बांटी गई है, आपके यहाँ पे आठ सर्ग, आठ सर्ग बांटे दिए गए हैं, ठीक है। इसमें आठ सर्ग में आपको बांट दिया गया है, ठीक है। तो उसके आधार पर आपको जो प्रश्न होता है सभी प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे प्रथम सर्ग हो गया तो अभी आपको हम बताएंगे, इतने तो प्रश्न हो गए आपके। अब इन प्रश्न में आप देखिए जो आलोकवृत्त खंडकाव्य है कितने सर्ग में पूछा गया है। तो जो आपका आलोकवृत्त खंडकाव्य है आपके आठ सर्ग हैं। प्रथम सर्ग की बात करेंगे, प्रथम सर्ग, ठीक है, प्रथम सर्ग की बात करेंगे तो प्रथम सर्ग में देखिए स्टूडेंट्स भारत का स्वर्णिम अतीत है। क्या है? भारत का स्वर्णिम अतीत। क्या है हमारा? स्वर्णिम अतीत। मतलब क्या होता है यहाँ पे अतीत का मतलब क्या होता है कि जो भारत की जो बीत गया है, जहाँ जब जिसने हमारे पर राज्य किया या जो भी चीज़ें हैं उसके बारे में आपको लिखना होगा, ठीक। अब दूसरे नंबर की बात करें द्वितीय सर्ग में, तो द्वितीय सर्ग में देखिए क्या होगा। द्वितीय सर्ग में आपका आएगा गांधी जी का प्रारंभिक जीवन। क्या लिखेंगे? गांधी जी का प्रारंभिक जीवन, ठीक, प्रारंभिक जीवन। अब हम तृतीय सर्ग की बात करें, किसकी? तृतीय सर्ग की बात करेंगे। तृतीय सर्ग में देखिए क्या होगा, गांधी जी का अफ्रीका प्रवास, गांधी जी का जी का अफ्रीका प्रवास, ठीक, अफ्रीका प्रवास यानी कि जब गांधी जी ने अफ्रीका में पढ़ने गए तो उसके बारे में यहाँ पर वर्णन है। और दूसरे सर्ग में क्या उनका प्रारंभिक जीवन कैसा था, बचपन में क्या थे, कैसे, सारी चीज़ें उसमें डिस्कस करेंगे। तो आप लोग ये चीज़ें पढ़कर जाएंगे ज़रूर, ठीक है। अब चतुर्थ सर्ग की बात करेंगे। चतुर्थ सर्ग में देखिए क्या होगा। चतुर्थ सर्ग में, चतुर्थ सर्ग में आपका होगा गांधी जी, गांधी जी का भारत आगमन। क्या होगा? भारत आगमन, ठीक। पंचम सर्ग की बात करेंगे। पंचम सर्ग में देखिए, पंचम सर्ग में देखिए असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन, ठीक। अब षष्ठम सर्ग की बात करेंगे। षष्ठम सर्ग में देखिए क्या होगा, यहाँ पे नमक सत्याग्रह जो हुआ था आपका, ये चीज़ें हैं, ठीक। अब सप्तम सर्ग की बात करेंगे। सप्तम में क्या होगा, सप्तम में आपका आएगा वर्ष, वर्ष 1942 की जन क्रांति। क्या? जन क्रांति, ठीक। अब अष्टम वर्ग की बात करेंगे। अष्टम वर्ग में देखिए क्या होगा, भारतीय स्वतंत्रता का अरुणोदय, भारतीय स्वतंत्रता का स्वतंत्रता का अरुणोदय, ठीक, अरुणोदय। तो ये आपका अच्छी तरीके से हो जाएगा, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें आपको आठों सर्ग को पढ़कर जाना है और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप गांधी जी के बारे में विद्या से, बुक से, जो आलोकवृत्त खंडकाव्य है, इतने जो प्रश्न पूछे गए इसको, और जितने हमने अष्टम सर्ग बताया इसको आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना है और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अब देखिए इसमें एक प्रश्न और आता है, ठीक है। अब इसका उद्देश्य क्या है, जो आलोकवृत्त खंडकाव्य का उद्देश्य है, उद्देश्य को लिखना होगा और गांधी जी का जीवन परिचय भी पूछ सकता है आपसे, ठीक है। गांधी जी का जीवन परिचय, जीवन परिचय भी पूछ सकता है, इसको भी आपको पढ़ लेना है, ठीक। उसके बाद विशेषताएं, जो आलोकवृत्त खंडकाव्य की विशेषताएं हैं, विशेषताओं को भी पूछ सकता है, तो विशेषताओं को भी आपको याद कर लेना है। तो जो भी इम्पोर्टेंट था इसमें हमने आपको सारी चीज़ों को डिस्कस कर दिया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आपको वीडियो अच्छी लगती है कमेंट से जरूर बताइएगा। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।